अब खबर दिल्ली से सटे गाजियाबाद से, जहां एनकाउंटर हुआ है। एनकाउंटर में इनामी बदमाश को गोली लगी है और उसका एक साथी भी गिरफ्तार हुआ है। पुलिस ने इन दोनों आरोपियों के पास से 2 सप्ताह पहले लूटी गई कार भी बरामद की है। गिरफ्तार किए गए बदमाशों की पहचान मोइन उर्फ मोनी और आशु के रूप में हुई है। शादाब अब्बासी, गाजियाबाद, CMN।
कुछ गाड़ियाँ बरामद हुई हैं। किस तरह ये गिरोह काम करता था, कौन ये बदमाश है?
पिछले महीने की 27 तारीख को सिहानी गेट के राजनगर एक्सटेंशन एरिया में एक i20 car को कुछ बदमाशों द्वारा लूटा गया था, जो कि फॉर्च्यूनर पे आए थे। गाड़ी रोककर गाड़ी लूट ली गई थी। इस संबंध में इस घटना के अनावरण के लिए थाना सिहानी गेट की टीम को लगाया गया था, जिसके क्रम में आज 5 बदमाशों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके पास से लूटी हुई i20, वो फॉर्च्यूनर जिससे कि घटना की गई, और 2 अन्य कार, एक ब्रेजा और एक i10, जो कि थाना सिहानी गेट और दिल्ली से चोरी की है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जो मुख्य इसमें आरोपी है उसने पुलिस टीम पर फायरिंग की थी और आत्मरक्षार्थ फायरिंग की गई, उसमें वो घायल भी हुआ, उसे हॉस्पिटल एडमिट कराया गया है। उसका नाम मोइन उर्फ मोनी है, जो कि मुजफ्फरनगर का रहने वाला है और उस पर 30 के करीब पुराने मुकदमे हैं गाड़ी लूट की और गाड़ी चोरी करने की। इसके अलावा 4 लोग और पकड़े गए हैं जिनके पास से अवैध असला इत्यादि बरामद हुआ है। एक और व्यक्ति है जो कि इस गैंग में काम करता है। पूछताछ में इन्होंने ये बताया है कि ये यहाँ से गाड़ी चोरी करके या लूट करके नॉर्थ ईस्ट में ले जाकर बेचते हैं। हमारी टीम काम कर रही है अन्य गाड़ियों की बरामदगी के लिए और जो एक व्यक्ति वांछित रह गया उसकी गिरफ्तारी के लिए।
सर, तरीका क्या था काम करने का, किस तरीके से गाड़ियों को चोरी करते थे, जगह कैसे चिन्हित करते थे लोग?
देखिए, ये मोस्टली थोड़ी पुरानी गाड़ियाँ टारगेट करते थे जिनको कि रीसेल करने पे कोई शक ना हो, और दिल्ली में, हरिद्वार में, मुजफ्फरनगर में, गाजियाबाद में ये पहले कई घटना कर रहे हैं।
सर, ये कुछ आरसी में चेंजिंग का मामला भी सामने आया है सर, क्या किस तरह का मामला चेंजिंग करते थे आरसी में?
देखिए, जब ये गाड़ी लूटते थे या चोरी करते थे तो अधिकतर इनको अंदर ही गाड़ी के कागजात मिल जाते थे, उसी से संबंधित ये डीएल वगैरह बनवा लेते थे जो कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स रहते थे, और तब फिर इसको बेचते थे ताकि खरीदार को शक ना हो कि उसको कोई चोरी या लूट की गाड़ी बेची जाती है।